बहूत थे मेड़े भी इस दुनिया में अपने फिर हुआ सच बोलने का नसा और हम लावारिस हो गए उन लोगों से हमेशा दूरी बनाये रखें जो कभी सुईकार नहीं करतें कि वो गलत है और हमेशा आपको ये महसूस कराने की कोशिस करते हैं कि सारी गलती सिर्फ आपकी ह जो हमारे जज़बातों की कद्र नहीं कर सकते उनके पीशे पागल होना प्यार नहीं बेवकूफी है जब किसी की नजर अंदाज करने की हद हद पार कर जाए तो आपका उससे दूर हो जाना ही बहतर है जिन्दिगी में कौन आया कौन गया या जरूरी नहीं मुश्किल वक इसी काम से मिला इज़्जत पर कोई डिसकाउंट नहीं होती है दोस्तों जब मिलती है तो कूरी मिलती है और जब जाती है तो कूरी जाती है क्योंकि तूफान में कस्तियां और अभिमान में हस्तियां दूब ही जाती है दूसरों को रुला कर हासिर की हुई चीज आखिर मे हें रोकर खोनी परती है हर तकलीप से इंसान का दिल दुक्ता बहुत है पर हर तकलीप से इंसान सीखता भी बहुत है मुझे हसता हुआ देखकर लोग समझते हैं कि मैं गमों से खाली हूँ पर उनको क्या पता जो गमों का बाग है मैं उस बाग का माली हूँ जैसे जैसे उम्र बढ़ती है हमें ये एहसास होने लगता है कि हमने ब्यर्थ ही उन लोग को महत्व दिया जिनका हमारे जीवन में कोई योगदान ही नहीं था बद्तमीज इंसान को अच्छी सीख देने की भूल मत करना उसे समझ में आए या ना आए लेकिन आप दोनों के रिष्टे जरूर खराब हो जाएंगे उमर से कोई लेना देना नहीं होता दोस्तो जहां विचार मिलते हैं वहां सची दोस्ती होती है याद रखिये बहुत से लोग आपको जानते होंगे परन्तु कुछ ही है जो आपको समझते भी होंगे जिंदिगी में लोगों का आना भी एक मकसद होता है कुछ तुम्हें आजमाएंगे, कुछ तुम्हें सिखाएंगे, कुछ तुम्हारा इस्तेमाल करेंगे, और कुछ तुम्हें जीने का सही मतलब भी बताएंगे कभी-कभी खुद की गलती भी मान लेनी चाहिए, सायद कोई अपना दूर होने से बच जाए मालूम है कि खुआप जूटे है और खुआई से अधूरी है पर जिन्दा रहने के लिए कुछ गलत फाहमी भी जरूरी है याद रखिए जो देर से मिलते हैं वही दूर तक साथ चलते हैं इसलिए सबर रखिए और इंतजार करिए सिर्फ मुश्कुडा दीजिए और कह दीजिए ठीक हूँ क्योंकि हकीकत में कोई किसी की परवा नहीं करता जीवन में चार चीजे मत तोड़िए विश्वास, इस्ता, वदय और वचन क्योंकि ये जब दूटते हैं तो आवाज नहीं आती पर दर्द बहुत होता है जहां विश्वास है वहां सबूत की जरूरत ही नहीं होती आखिर गीता पड़ भी कहां स्री कृष्ण के हस्ताक्षर होते हैं एक जूटे ब्यक्ति की यही सजा होती है कि जब वह सच बोलता ह है तो उसकी बातों पर कोई विश्वास नहीं करता जब जरूरत हो तभी जलाओ अपने आपको तुमकि उजालों में छिरावों की आमियत ही नहीं होती है यू तो जिंदिगी में आवाज देने वाले धेरों मिल जाएंगे लेकिन बैठिये वही जहां अपने पन का एहसास हो यकीन करो जो भूल चुका है तुम्हें वो भी याद करेगा बस उसके मतलब के दिन तो आने दो ठीक उस खाली लिफाफे की तरह होते हैं कुछ रिष्टे जिनके भीतर कुछ भी नहीं होता और हम उन्हें संभाल कर रखते हैं एक इंसान को खोकर आगे तो बढ़ा जा स जाकता हैं मगर उसके खाली पन को 100 लोगों से विदह नहीं बढ़ा जा सकता है किसी को अपनी पसंद बनाना कोई बढ़ी बात नहीं कि पसंद बन जाना बहूत बढ़ी बात है ही सिकवा हमें कि इसी की बेरुखी से सायद हमें ही नहीं से हम्हाला ने गया हमसेALL strike कितने लोगों के काम आये थे हम खुद को खोव दिया हमने सब को खुश रखते रखते और लोग पूछते हैं कोई तकलीप तो नहीं जब कोई दिल दुखाए तो चुप राना ही बहतर है तो कि जिने हम जवाब नहीं देते उन्हें वक्त जवाब देता है कोई तेरे साथ न तो सब्दों से भी गलत फामी हो जाएगी कोई दिल से दुआ कड़े तो कुछ बात बने जुआ से तो हर कोई कह देता है फूसर हो गिर्गिट सा रंग बदलता है और सापों सा डसता है कुछ इंसानों के अंदर भी एक च्छिडिया घर बसता है हद से ज्यादा खुशी और हद से ज्यादा गम कभी किसी को मत बताओ जो कि जिन्दगी में लोग हद से ज्यादा खुशी पर नजर और हद से ज्यादा गम पर नमक जरूर लगाते हैं किसी को भी जितनी जरूरत हो उतना ही वक्त देना चाहिए वरना ना आपकी कदर होगी ना आपके वक्त की। उपर से देखने पर तो सब लोग अच्छे ही दिखते हैं लेकिन उनके अंदर का सच तो उनके साथ राने के बाद ही पता चलता है। बदलते लोग, बदलते रिष्टे और बदलता मोसम, चाहे दिखाई दे या ना दे, मगर मासूस ज़रूर होता है, जिन्दिगी में कुछ गलत हो जाए, तो घबडाना मत, क्योंकि दूद फटने से वही घबडाते हैं, जिने पनीर बनाना नहीं आता, कभी परोशी भी घर क हिस्सा हुआ करते थे, लेकिन आज एक ही घर में नजाने कितने परोशी हो गया है,